नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे construction of a cam profile के बारे में। फॉर ए रेडियल कैम, एक रेडियल कैम के लिए हम कैम प्रोफाइल बनाएंगे और इसके अंदर हम केस लेंगे जब फॉलोवर मूव करता है विद सिंपल हार्मोनिक मोशन के साथ। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन के साथ हमने डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन डायग्राम पढ़ी थी पिछले लेक्चर्स के अंदर, तो वो आपको जरूर आनी चाहिए। और डिस्प्लेसमेंट डायग्राम का यहाँ पर यूज होगा तो उसके लिए आप पिछले लेक्चर देख सकते हैं। यहाँ पर भी हम उसका एक ओवरव्यू लेंगे ताकि आप उसको समझ सकें। तो हमें कुछ गिवन डाटा दिया है। पहले तो हम जो केस लेंगे वो है हमारे पास जब फॉलोवर जो है नाइफ एज है और उसका एक्सिस पास कर रहा है from the axis of cam shaft से। और दूसरा केस लेंगे जो ऑफसेट होगा, जो एक्सिस ऑफ द जो नाइफ एज फॉलोवर है उसका फ्रॉम द कैम शाफ्ट से। तो पहला केस हम ये ले लेते हैं कि जो फॉलोवर का एक्सिस है वो कैम शाफ्ट के एक्सिस से पास कर रहा है। तो इसके लिए जो हमें गिवन डाटा है, आउटस्ट्रोक एंगल जो दिया है 90 डिग्री, ड्वेल 30 डिग्री, रिटर्न 60 डिग्री और ड्वेल फिर से 180 डिग्री। अब ये टोटल जो है हमारा 360 डिग्री होना चाहिए। तो इस तरह से 360 डिग्री हो गया। स्ट्रोक हमें दिया गया है 40 mm, कैम लिफ्ट भी यहाँ पर हो सकती है। बेस सर्कल रेडियस दिया गया है 40 mm, यहाँ पर मिनिमम सर्कल रेडियस भी हो सकती है कैम के लिए। तो इनके अलग अलग नाम दिए हो सकते हैं, तो याद रखने हैं क्या क्या होते हैं ये। तो ये हमें कुछ गिवन डाटा है। तो सबसे पहले जो 360 डिग्री एंगल है उसको हम सुटेबली एक स्केल के ऊपर बना लेंगे और एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगा लेंगे। अब ये जो लाइन है हमारी 360 डिग्री को रिप्रेजेंट करेगी। कोई भी सुटेबल स्केल बना सकते हैं, जैसे आप 1 सेंटीमीटर को 10 डिग्री मान लें या 2 सेंटीमीटर को 10 डिग्री मान लें। इस तरह से आपको 360 डिग्री की एक लाइन लगा लेनी है पेपर के ऊपर हॉरिजॉन्टल लाइन कि ये पूरा जो लाइन है सुटेबल स्केल पे 360 डिग्री को दर्शाएगी। अब जितना हमें स्ट्रोक दिया गया है 40 mm, तो उतना हम स्ट्रोक ले लेंगे। ये क्या है हमारे पास 40 mm का स्ट्रोक है, तो यानी कि यहाँ से जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इससे ऊपर की तरफ हम 40 mm ये यहाँ पर निशान लगा लेंगे और एक रेक्टेंगल को क्रिएट कर लेंगे। अब इस 40 mm की इस तरह से हमने एक रेक्टेंगल को क्रिएट कर लिया। अब हमें जो आउटस्ट्रोक एंगल दिया गया है वो हम यहाँ पर ले लेंगे। अब जो आउटस्ट्रोक एंगल हमारा होता है, अगर हम इसको इक्वल भागों में बांटते हैं, इक्वल भागों में यानी कि इवन नंबर ऑफ पार्ट में हमें डिवाइड करना है, 4 में, 6 में, 8 में, मिनिमम 6 में तो हम रखते हैं। तो हम इसको 1 2 3 4 5 6, 6 भागों में हम इसको बांट लेते हैं। जो आउटस्ट्रोक एंगल है, आउटस्ट्रोक एंगल कौन सा है हमारे पास, जो थीटा ओ हमें दिया गया है वो कितना है हमारे पास 90 डिग्री। उसके बाद इसी तरह से सेम जो रिटर्न एंगल हमें दिया गया है, जो रिटर्न एंगल है हमारे पास वो कितना है 60 डिग्री। इसको भी इतने ही भागों में हमें डिवाइड करना है जितने भागों में हमने इसको डिवाइड किया है। तो इस तरह से हम इसको भी 1 2 3 4 5 6 भागों में डिवाइड कर लेंगे और इसको नंबरिंग कर देंगे।
तो हमने इनकी नंबरिंग कर दी। अब हमें क्या करना है, अब हम यहाँ पर एक हाफ सर्कल लगाएंगे, इस तरह से एक हाफ सर्कल लगाएंगे। और ये जो हाफ सर्कल होगा कितने डायमीटर का होगा, यहाँ से यहाँ तक, यानी कि जो 40 mm है ये डायमीटर है, तो इतने डायमीटर का ये हाफ सर्कल होगा। और इस हाफ सर्कल को भी इतने ही भागों में डिवाइड करेंगे, जैसे हमने छः छः में किया है तो इसको भी हम छः भागों में डिवाइड कर लेंगे, one two three four five six, छः भागों में इसको डिवाइड कर लेंगे। अब जो ये पॉइंट है हमारे पास, जैसे कि यहाँ पर ये पॉइंट आए हैं, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, इनसे हम पीछे की तरफ हॉरिजॉन्टल लाइंस लगाएंगे जो कि हमारी रिटर्न स्ट्रोक तक आएंगी, यानी कि यहाँ तक आएंगी। तो पीछे की तरफ हॉरिजॉन्टल लाइंस को हम लगाएंगे तो इस तरह से इनको कट करती आएंगे। अब हमें क्या करना है, जहां जहां पर इन्होंने कट किया है, जैसे इस पॉइंट वाली लाइन ने यहाँ पर कट किया वन को, इसने टू वाली लाइन को कट किया, इसने थ्री वाली लाइन को, इसने फोर वाली लाइन को, इसने फाइव वाली, तो इस तरह से हम पॉइंट्स लगा लेंगे कुछ जहां जहां पर इन्होंने कट किया है। और इसी तरह रिटर्न के लिए हम यहाँ पर पॉइंट लगा लेंगे और इनको भी हम जो है ए बी सी डी इस तरह से यहाँ पर मार्किंग कर देंगे, इस तरह से यहाँ पर भी मार्किंग कर दी। अब ये जो पॉइंट हैं इनको हम मिलाएंगे तो इस तरह से हमें एक कर्व मिलेगा और इसी तरह रिटर्न के लिए हमें एक कर्व मिलेगा। तो ये हमारी डिस्प्लेसमेंट डायग्राम जो है यहाँ पर क्रिएट हो जाती है। अब हमें ध्यान रखना है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट डायग्राम है इस तरह से बनेगी और इसके अंदर हम यूज क्या करेंगे, हमें यूज करना है, ये भी ध्यान रखिए, ये डिस्टेंसेस यूज करने हैं बार बार। अगर हम इसको अगर ध्यान में ही रखेंगे तो बार बार इस फिगर पे आने की जरूरत नहीं है। जैसे वन से बी तक, टू से सी तक, थ्री से डी तक, यहाँ से यहाँ तक, फोर से ई तक, फाइव से एफ तक, सिक्स से जी तक, ये डिस्टेंसेस हमें मापने हैं और कट करने हैं जब कैम प्रोफाइल बनाएंगे। इसी तरह से रिटर्न के लिए भी जीरो डैश से एच तक, वन डैश से यहाँ तक, तो इस तरह से ये जो डिस्टेंस है वर्टिकल डिस्टेंस है जहां पर ये पॉइंट मिल रही है, जैसे फोर के लिए ये ई है, थ्री के लिए डी है, वन के लिए बी है, इतने इतने डिस्टेंसेस मापने हैं और हमें कट करने हैं। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से कट करेंगे। तो सबसे पहले हम केस लेते हैं जब फॉलोवर जो है नाइफ एज है और उसका एक्सिस पास कर रहा है axis of the cam shaft से। तो सबसे पहले तो हमें जो रेडियस दी गई है वो हम बना लेंगे, जो कि हमें रेडियस दी गई थी 40 एम एम, तो उसका एक सर्कल हम बना लेंगे, जो बेस सर्कल की रेडियस हमें दी गई थी 40 एम एम का हमें एक सर्कल लगा लेना है। और जो नाइफ एज है वो हमें बना लेना है। अब ये नाइफ एज जो है बिल्कुल इसके एक्सिस से पास कर रहा है कैम शाफ्ट के, तो यहाँ पर ये जो Knife Edge follower का एक्सिस है और ये जो कैम शाफ्ट का एक्सिस है वो सेम रहेंगे, यानी कि एक ही एक्सिस रहेगा इनका। तो इस तरह से कर लेंगे। अब हमें जो एंगल दिए गए हैं, आउटस्ट्रोक एंगल कितना था 90 डिग्री, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का ये जो एंगल था ये हमारे पास 90 डिग्री था, ये हम कट कर लेंगे। उसके बाद 30 डिग्री हमारे पास ड्वेल था, तो 30 डिग्री ड्वेल के लिए हम ये एंगल कट कर लेंगे। और उसके बाद 60 डिग्री फिर से रिटर्न था, तो 60 डिग्री के लिए हम ये एंगल कट कर लेंगे। तो ये एंगल हमारे पास कट हो जाएंगे। अब देखिए पूरा 90 है और ये पूरा भी 90 है, जिसमें से एक 30 है और एक 60 डिग्री है।
तो इस तरह से कट कर लेंगे। अब जो 90 डिग्री है इसको हम कितने भागों में काटेंगे, जैसे हमने पिछले डिस्प्लेसमेंट डायग्राम में इसको छह भागों में बांटा था, तो आउट स्ट्रोक एंगल को रिटर्न स्ट्रोक एंगल को भी छह छह भागों में हम बांट लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरह से छह भागों में बांटा और यहाँ पर रिटर्न को भी हमने इसको छह भागों में बांट लिया। इसको हम नंबरिंग दे देंगे, जैसे जीरो है, ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, जैसे डिस्प्लेसमेंट डायग्राम में हमने दी गई थी आउट स्ट्रोक एंगल के लिए। इसी तरह से इसके लिए भी देंगे, जैसे कि zero dash, one dash, two dash इस तरह से दे देंगे। तो zero dash, one dash, two dash, three dash, four dash, five dash और सिक्स डैश, इस तरह से इसको भी नंबरिंग कर देंगे। अब हमें क्या करना है, जो डिस्टेंस हमने मापे थे, जो वन से बी तक था, टू से सी तक था, थ्री से डी तक था, वो माप के यहाँ पर काटने हैं। वन पर प्रकार रखनी है और जो भी हमने मापे हैं वो यहाँ पर हमने आर्क लगा देनी है इस तरह से। ये बी है, ये टू से सी है, ये थ्री से डी, ये ई और ये एफ, इसी तरह से इसके लिए जो है वो जी हो जाएगा जब हम यहाँ पर काटेंगे तो वो जी हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर भी हम कट कर लेंगे, यहाँ पर भी कट कर लेंगे और इन्हीं पॉइंट को हम मिला देंगे। तो इस तरह से हम मिलाएंगे तो ये जो है यहाँ पर ये जी पॉइंट था कि ये इसके लिए सिक्स के लिए, तो ये जो है सारे जो डिस्टेंसेस हम काटेंगे और इस तरह से कैम प्रोफाइल जो है हमारा बन जाएगा। तो ये आउट के लिए, इस तरह से रिटर्न के लिए सबको मिला देंगे, ये इस तरह से मिलाएंगे और ये कैम प्रोफाइल हमारा क्रिएट हो जाएगा इस तरह से। तो इस तरह से कैम प्रोफाइल बनेगा। एक दूसरा भी आप तरीका अपना सकते हैं कि अगर एक्सिस इसका इसके एक्सिस से पास कर रहा है तो यहाँ पर डायरेक्टली कट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से जो वन से बी था, फिर टू से सी था, फिर थ्री से डी था, फिर जो फोर से एफ था, फाइव से जी था, एच था, इस तरह से। और इसी सेंटर से सर्कल लगा सकते हैं। जब सर्कल लगाएंगे और वो इन लाइनों से कट करेंगे, जैसे ये जो है जब सर्कल लगाएंगे तो सेंटर यहाँ पर लेना है, सर्कल लगाएंगे तो यहाँ कट करेगा, ये यहाँ कट करेगा, तो यहाँ पर भी वो पॉइंट मिल जाते हैं। सर्कल्स के थ्रू भी आप डायरेक्टली यानी कि यहाँ पर भी कट करके सर्कल लगाकर सेंटर से रखकर प्रकार को इस सारे सर्कल लगाकर जहां जहां भी इन लाइनों पे कट करेंगे जो जो सर्कल है तो उस हिसाब से भी कैम प्रोफाइल बन सकता है। दूसरा केस ले लेते हैं इसके अंदर, जब आपका फॉलोवर तो नाइफ एज है लेकिन वो ऑफ सेट है 20 mm from the axis of the cam shaft. तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले तो बेस सर्कल को बना लेना है। बेस सर्कल की जो रेडियस है हमारे पास वो कितनी है वो हमें पता है, वो है 40 mm। तो बेस सर्कल हमने ड्रा कर लिया। अब जो नाइफ एज फॉलोवर है ऑफ सेट है, यानी कि इसका जो एक्सिस है ये जो फॉलोवर का है ये इसके सेंटर से 20 mm दूर है। तो हमें दिया गया है जो ऑफ सेट दिया गया है वो 20 mm का दिया गया है, तो 20 mm दूर हम ये एक्सिस बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, सेंटर से और इस पॉइंट को जो नाइफ एज का पॉइंट है इन दोनों को मिला देंगे और इस सेंटर से हम इतनी रेडियस का यानी कि जो 20 mm है इतनी रेडियस का एक सर्कल लगा लेंगे। तो 20 mm की रेडियस का हमने सर्कल लगा लिया। अब वही काम करना है हमें, क्या करना है, अब ये जो लाइन आई है इससे हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे पहले तो।
जैसे मान लीजिए ये ओ पॉइंट ले लें, ये ओ ए पॉइंट ले लें और ये एस पॉइंट ले लें, यानी कि ओ जो ए ओ एस है ये हमारा अब 90 डिग्री का होगा, क्योंकि आउटस्ट्रोक एंगल 90 डिग्री का है। तो इस लाइन से चलेंगे अब हम, तो ये जो है ये हमारा ये 90 डिग्री का एंगल हम बनाएँगे। फिर कितना था 30 डिग्री का एंगल, तो ये 30 डिग्री का हो गया। फिर कितना था 60 डिग्री का एंगल, तो इस तरह से ये हमें एंगल मिलेंगे। ड्वेल के लिए ये था हमारा 30 डिग्री का, और रिटर्न के लिए हमारे पास ये था, ये कितना था 60 डिग्री का। अब ये जो सर्कल लगाया है इसका हमें फायदा क्या है, ये लगाया क्यों है, तो ये भी अभी देखेंगे। पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ए और एस को हम बराबर छह भागों में बांट लेंगे, जैसे हम पहले कर चुके हैं, तो हम बराबर छह भागों में इसको बांट लेते हैं। जैसे 90 है तो 15-15 डिग्री पे ये लाइंस लग जाएँगी। तो यहाँ पर जैसे ये वन आ गया, ये टू आ गया, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, तो हमने इस तरह से one two three four five six भागों में इसको बांट लिया। अब ये जो वन पॉइंट है इससे एक लाइन लगाएँगे सीधी, और जो इसका टेंजेंट हो, जो ये हमने 20 एम एम का सर्कल का रेडियस लगाया है इसका टेंजेंट हो, इसी तरह से टू से एक लाइन लगाएँगे जो इस सर्कल के टेंजेंट होने चाहिए पर वो, तो यहाँ पर इसी तरह से हम ये छह लाइंस लगा देंगे और मार्किंग कर देंगे। ये जो मार्किंग की है ये कितनी है, वन से बी तक की, टू से सी तक की, थ्री से डी तक की, ये फोर से ई, ये फाइव और ये जी, सिक्स से जी। ये जो डिस्प्लेसमेंट डायग्राम पे जो हमने डिस्टेंसेस लिए थे वो वाले, तो हमने पहले तो ये पॉइंट लगाए, फिर ये देखिए सर्कल के टेंजेंट है, ये लाइन इस तरह से लगानी है और फिर यहाँ पर मार्किंग कर देनी है। इसी तरह से सेम जो है काम रिटर्न के लिए हम करेंगे, इसको छह भागों में डिवाइड करेंगे और यहाँ पर हम ये इसकी जो लाइंस हैं वो लगा देंगे जो इस सर्कल के टेंजेंट होंगे, और यहाँ पर भी हम मार्किंग कर देंगे रिटर्न के लिए। अब मार्किंग कर देंगे, यहाँ पर ये मार्किंग हो गई रिटर्न के लिए और वो हो गई आउटस्ट्रोक के लिए, ये आउटस्ट्रोक के लिए हो गई और ये रिटर्न के लिए हो गई। अब इन सबको हम मिला देंगे, सिंपल है, इन सबको मिला देंगे और ये हमें जो है एक कैम प्रोफाइल मिल जाएगा। तो ऑफसेट के लिए हमें ये काम करना पड़ता है, सर्कल के ये टेंजेंट लेने पड़ते हैं इनके भाग बनाकर। तो इस तरह से आप ये कैम प्रोफाइल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दो केसेस डिस्कस किए सिंपल हार्मोनिक मोशन के अंदर। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।